14वीं प्रतिज्ञा जो बाबा साहब ने हमें दिलाई वो है कि मैं चोरी नहीं करूंगा। अगर हम इसे देखें तो ये भगवान बुद्ध के जो शील का मार्ग है, पंचशील का मार्ग है, उस पंचशील का दूसरा ये सिद्धांत है कि मैं चोरी नहीं करूंगा। और पाली भाषा में उस समय भगवान बुद्ध ने हमें इसे बताया, समझाया कि अदिन्नदाना वेरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी, कि मैं किसी भी तरह से चोरी नहीं करूंगा, किसी की भी वस्तु बिना उसकी अनुमति के उससे लूंगा नहीं। तो ये जो चोरी न करना, ये शील का एक गुण है और धर्म के मार्ग पर आगे चलने के लिए ये बहुत जरूरी है। अगर व्यक्ति चोरी में ही किसी भी तरह की चोरी करेगा तो निश्चित रूप से धर्म के मार्ग पर आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो इसीलिए बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने वो चाहते थे कि हम जो बने, हम भगवान बुद्ध के बताए मार्ग पर पूरी निष्ठा के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ चलें और अपने मन को पूरी तरह से पवित्र बना के चलें। तो हमारे लिए ये जो शील का दूसरा मार्ग बाबा साहब ने भगवान बुद्ध के सिद्धांतों से लिया, जिसकी हमें प्रतिज्ञा दिलाई, वो है कि मैं चोरी नहीं करूंगा। ये भगवान बुद्ध द्वारा 14वीं प्रतिज्ञा के रूप में हमें बताया गया।